हेलो दोस्तों, मैं हूं इजाज़ खान और स्वागत करता हूं आपका आज के इस नए वीडियो लेक्चर में जो है Malthus theory of population. दोस्तों ये जो टॉपिक है ये रिलेटेड है Geography से, ना सिर्फ UPSC मेंस लेकिन UPSC prelims, state public service commission और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के एग्जाम्स के लिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एसएससी और स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के एग्जाम्स में तो कई बार इस पर straight forward one liner questions भी पूछे हैं, जैसे कि Malthus theory किस चीज़ से रिलेटेड है, जिसका आंसर है population. ओके, उसके अलावा अगर आपका ऑप्शनल Geography है तब तो ये टॉपिक आपके लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि ये सीधे सीधे आपके ऑप्शनल के सिलेबस का पार्ट है। ओके दोस्तों, तो चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं Malthus theory of population क्या है। दोस्तों आप जब भी कोई थियरी पढ़ रहे हो, चाहे फिर वो किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, ये सब में ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है कि आप जिसने वो थियरी प्रपोज की है उसके बारे में थोड़ा बहुत जान लें। अगर आप उनके बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं, आप उनके विचार किस तरीके के, उनकी आइडियोलॉजी किस तरीके की है, अगर आप ये पहले ही थोड़ा समझ लेते हैं तो आपको उनकी थियरी समझना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं जाएगा। ओके दोस्तों, तो चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं कि जिसने ये थियरी प्रपोज की है उसके बारे में हम लोग क्या क्या इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। सब में पहले तो उनका जो नाम है, का पूरा नाम था थॉमस रॉबर्ट माल्थस। ये बिलोंग करते हैं यूनाइटेड किंगडम को। इनकी जो लाइफ रही है ये 1766 से लेके 1834। उनका जो फील्ड ऑफ वर्क रहा है वो डेमोग्राफी एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स। इनकी जो आइडियोलॉजी रही है वो ह्यूमैनिटेरियन रही है, that is मानवतावादी। He always thought for the welfare of humanity. जब भी वो अपनी कोई कंसेप्ट डेवलप करते थे, कोई थियरी डेवलप करते थे, तो उसके पीछे का जो मेन एम होता था वो वेलफेयर ऑफ ह्यूमैनिटी होता था। ओके दोस्तों, तो ये उनका है। अगर आप इनका ध्यान से देखें तो इनकी जो कंट्री है यूके, उनका जो लाइफ स्पैन है 1766 से लेके 1834। अगर आप इस पर फोकस करें तो आपको समझ में आएगा कि ये वही पीरियड है जब इंग्लैंड में, उस रीजन में industrial revolution बहुत तेज़ी से हो रहा था। उसके अलावा वहाँ पे अर्बनाइजेशन और population की ग्रोथ भी बहुत तेज़ी से देखने मिल रही थी। उसी पीरियड में बहुत सारे लोग population के बारे में अलग अलग अपने कंसेप्ट्स रख रहे थे, जिसमें से सब में इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बन के सामने आई थी वो माल्थस की। तो चलिए देखते हैं उन्होंने अपने थियरी में कौन कौन से पॉइंट्स रखे हैं। सब में पहले दोस्तों, ये जो थियरी उन्होंने लोगों के सामने लाई वो अपने एक एसे द्वारा जो उन्होंने पब्लिश किया था 1798 में, जिसका टाइटल था प्रिंसिपल्स ऑफ population.
इस एसे में जो थियरी है उसका जो अप्रोच है वो ह्यूमैनिटेरियन रहा है। अगर आप ध्यान से देखें उनकी आइडियोलॉजी तो वो ह्यूमैनिटेरियन है और इस थियरी में भी उनका जो अप्रोच है वो ह्यूमैनिटेरियन, मानवतावादी रहा है। दोस्तों उनका जो जनरल व्यू था, उनकी जो जनरल सोच थी, वो ये सोचते थे कि population जो है वो subsistence से कई ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है। अब population और subsistence का रेशो इस एंगल से बिगड़ जाता है। अब subsistence क्या है? तो subsistence मतलब जो आपको ज़िंदा रहने के लिए जो मिनिमम आपकी रिक्वायरमेंट्स होती है वो। अब जैसे यहाँ पे बात की जा रही है फूड के बारे में, तो आपको ज़िंदा रहने के लिए जितना फूड वगैरह आपको होना चाहिए वो है आपका subsistence. और population दूसरी चीज़ है। तो जो population है आपकी वो subsistence से कई ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है। वो इसलिए होता है दोस्तों कि जो पावर है population की अपने आप को रिप्रोड्यूस करने की, वो अर्थ की पावर से कई ज़्यादा है। अर्थ की इन the sense मिट्टी की, ज़मीन की जो फूड प्रोडक्शन करने की पावर है उससे population की पावर अपने आप को रिप्रोड्यूस करने की कई गुना ज़्यादा है। इसी के साथ माल्थस कहते हैं कि जो population बढ़ती है ये दो तरीके से चेक की जा सकती है या कंट्रोल की जा सकती है या होती है। ओके, तो ये जो दो तरीके हैं उसमें से जो पहला है that is preventive check. अभी आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे कि प्रिवेंटिव चेक है, मतलब आपको population ग्रो होने से प्रिवेंट करना है खुद ब खुद। इस प्रिवेंटिव चेक्स में उन्होंने जो पॉइंट्स रखे थे माल्थस ने वो थे जैसे control of birth rate, moral restraints, delayed marriages etcetera. Okay, अब ये कंट्रोल ऑफ बर्थ रेट, जो गवर्नमेंट कुछ स्टेप्स उठाए कि जो बर्थ रेट है उस पर कंट्रोल किया जा सके। मॉरल रिस्ट्रेंट्स, तो जो लोग हैं ये उनकी भी जिम्मेदारी है कि वो अपने मॉरल्स को समझे और गलत काम ना करे, जैसे एडल्ट्री वगैरह ना करे और बहुत ज़्यादा population भी ना बढ़ाए। जैसे पुराने ज़माने में होता था ना, किसी के 10-10, 12-12, 15-15 बच्चे होते थे और फिर वो समाज में और अपने गांव में ना अकड़ के चलता था। तो इस तरीके के प्रिंसिपल से हमें बाहर निकलना है। उसके अलावा जो डिलेड मैरिजेस है उसको उन्होंने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया था। अब डिलेड मैरिजेस से क्या होता है, जो आपका फर्टिलिटी पीरियड है वो कम हो जाता है, जिससे population कंट्रोल करने में मदद मिलती है। तो जब शादियां जल्दी हो जाती है तो ये ज़्यादा चांसेस होते हैं कि उसके बच्चे ज़्यादा हो। ये नहीं कि ज़्यादा बच्चे होंगे ही, लेकिन जो पॉसिबिलिटी है वो बढ़ जाती है। दोस्तों यहाँ पे हमेशा याद रखो कि जो माल्थस है उन्होंने कभी भी फोर्सफुल चीज़ों को लेके कभी भी सपोर्ट नहीं किया है। फोर्सफुल चीज़ें जैसे फोर्सफुल एबॉर्शन हो या जो नसबंदी वगैरह है, इन चीज़ों को माल्थस कभी सपोर्ट नहीं करते थे, क्योंकि हमने देखा है कि माल्थस का जो अप्रोच है वो ह्यूमैनिटेरियन रहा है। ओके, उसके अलावा जो दूसरा उन्होंने चेक बोला है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसको नाम दिया उन्होंने पॉजिटिव चेक। दोस्तों देखो यहाँ पे कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है।
कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं नाम को लेके कि पॉजिटिव चेक, हम लोग जो पॉजिटिव नेगेटिव ये जो वर्ड्स यूज़ करते हैं वो अच्छा या बुरा उस चीज़ को लेके करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो पॉजिटिव वर्ड है वो एक्टिव और पैसिव, पॉजिटिव नेगेटिव जब यूज़ किया जाता है एक्टिव और पैसिव को लेके किया जाता है। इसको पॉजिटिव चेक इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि जो दूसरा इनविजिबल हैंड है जो इन population को कंट्रोल कर रहा है वो एक्टिवली इन्वॉल्व हो रहा है। ओके, तो war, diseases, drought, famine, flood, ये एक्टिवली इन्वॉल्व होके population को कंट्रोल करते हैं, इसलिए उसको पॉजिटिव चेक बोला गया हुआ है। ओके, तो इस दो तरीके से प्रिवेंटिव चेक और पॉजिटिव चेक से population माल्थस के हिसाब से कंट्रोल होती है। देखो दोस्तों, यहाँ पे नाम पॉजिटिव चेक है, लेकिन आप देखेंगे कि जितने भी चीज़ें ये सब नेगेटिव है। ओके, और आपको समझ में आ रहा रहेगा कि वॉर, ड्रॉट, डिसीजेस, इससे भी कई बार हम देखते हैं कि कई लोग मारे जाते हैं, बहुत सारी डिस्ट्रक्शंस होती है, डिजास्टर्स होते हैं और population वहाँ की कम हो जाती है। ओके, तो ये दो चेक के बारे में माल्थस ने अपने कंसेप्ट में या अपने थियरी में बात की है। ओके दोस्तों, माल्थस कहते हैं कि अगर population को इन दो चेक्स के सहारे कंट्रोल नहीं किया गया तो population का जो ग्रोथ है वो ज्योमेट्रिक रेट से होगा। अब यह ज्योमेट्रिक रेट क्या है? ज्योमेट्रिक रेट मतलब 1, 2, 4, 8, 16, 32, मतलब ये डबल होने का जो प्रोसेस है that is geometric rate. मतलब जो population है वो अपने आप को फटाफट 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 ज्योमेट्रिक रेट से बढ़ाती रहेगी। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जो subsistence है, जो फूड प्रोडक्शन है, वो एरिथमेटिक रेट से आगे बढ़ेगा। जैसे कि 1, 2, 3, 4, 5, तो उस पेस से जो फूड प्रोडक्शन या subsistence का प्रोडक्शन है वो उस स्पीड से आगे बढ़ेगा। दोस्तों देखो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है कि ये जो वर्ड्स है उसको आप हाईलाइट करो, क्योंकि अब जब भी आंसर लिखते हैं तो उसके अंदर ये जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं जैसे subsistence हो गया या ज्योमेट्रिक रेट हो गया या एरिथमेटिक रेट हो गया, इसको काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। ओके, तो आप अब देख रहे हैं कि दोनों तरफ कितना डिफरेंस होता जा रहा है। population अपने आप को ज्योमेट्रिक रेट से बढ़ा रहा है, लेकिन जो subsistence है वो सिर्फ एरिथमेटिक रेट से आगे बढ़ रहा है। दोस्तों माल्थस कहते हैं कि अगर population को चेक नहीं किया जाए तो population हर 25 साल में अपने आप को डबल कर लेती है। तो ये उन्होंने एक अपने थियरी के अंदर ये पॉइंट रखा और इसी को लेके उन्होंने कुछ कैलकुलेशंस भी किए। वो कैलकुलेशंस ऐसे है कि in such case population and subsistence ratio, population to subsistence ratio जो है वो बिगड़ जाता है। और उन्होंने कहा कि आने वाले 200 सालों में ये जो रेशियो होगा वो होगा 256:9। आने वाले 200 सालों में population अगर 256 है तो जो subsistence या खाना जो अवेलेबल है वो सिर्फ 9 लोगों का खाना अवेलेबल है। और ऐसे ही चलता रहा तो आने वाले 300 सालों में ये रेशो और बिगड़ के 4096 as to 13 हो जाएगा। मतलब अगर 4096 लोग अवेलेबल है उस जगह पे तो खाना सिर्फ 13 लोगों के लिए ही अवेलेबल है। तो इस तरीके से आप देखो, अगर खाना कम है, subsistence कम है और population ज़्यादा है तो उसमें टेंशन्स बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। और जो आप देख रहे हो कि ऐसी चीज़ें होगी जैसे डिसीजेस, फेमाइन वगैरह, आप इसमें से समझ सकते हो। इस चीज़ को माल्थस ने एक ग्राफ के सहारे एक्सप्लेन किया था। तो जब भी आप मेंस में या ऑप्शनल में आपके आंसर लिख रहे हो तो ये ग्राफ बनाना बहुत ज़रूरी है। जहाँ पे भी आप डायग्राम्स, ग्राफ्स, चार्ट्स ड्रॉ कर सकते हो वहाँ पे उसको यूज़ करो, जिससे आपके मार्क्स बढ़ेंगे। देखो दोस्तों, आपको इस डायग्राम से या चार्ट से या ग्राफ से आपको समझ में आ रहा होगा कि दो चीज़ों के बारे में उन्होंने बात की है। ओके, एक तरफ है क्वांटिटी और दूसरी तरफ है टाइम। तो उन्होंने कहा कि टाइम के साथ पहले तो जो फूड है और population है उनका रेशो ठीक ठाक रहता है पहले पीरियड में, लेकिन एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ पे जो population है वो फूड प्रोडक्शन को ओवरटेक कर जाती है और ऐसे पॉइंट को बोला जाता है माल्थुसियन कैटेस्ट्रोफ। ओके, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि फूड प्रोडक्शन तो स्टेडीली बढ़ रहा है, लेकिन population जो है वो बहुत ड्रास्टिकली बढ़ रहा है और ये जो गैप है population और फूड प्रोडक्शन के बीच में ये बढ़ता जा रहा है। तो ये माल्थस की थियरी का एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट बन जाता है। और यहाँ पे आगे माल्थस कहते हैं कि he saw tension between population and resources as major cause of misery for humans. तो ह्यूमंस की ज़िंदगी में जो भी मिजरी या तकलीफें या दुख आती है वो किस वजह से आती है? वो population और रिसोर्सेज के बीच में जो खींचतान होती है ना, टेंशन, उस वजह से आती है। तो population बढ़ता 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 जाएगा लेकिन रिसोर्सेज ज़्यादा नहीं बढ़ेंगे। रिसोर्सेज जैसे लैंड, वाटर, फूड ये कम रहेंगे और population बढ़ता जाएगा। तो उसके लिए कंपटीशन बढ़ेगी और खींचतान भी बढ़ेगी और उस खींचतान के बीच में जो ह्यूमैनिटी है, स्पेसिफिकली जो पुअर है, उनके लिए बहुत ज़्यादा तकलीफें आएगी, बहुत ज़्यादा दुख उन्हें झेलने पड़ेंगे। माल्थस अभी जाके अपने मूल मुद्दे पे आते हैं। वो कहते हैं कि population अगर आप खुद प्रिवेंटिव चेक्स से कंट्रोल नहीं करोगे तो आने वाले समय में पॉजिटिव चेक्स उनको कंट्रोल करेंगे और पॉजिटिव चेक्स अगर उन्हें कंट्रोल करेंगे तो वो लोगों की ज़िंदगी में मिजरी, सॉरो लेकर आएंगे, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें, बीमारियां, वॉर एक्सेट्रा एक्सेट्रा आएंगे। तो इसलिए माल्थस जो है वो अपने थियरी द्वारा भविष्य के बारे में बता रहे हैं, भविष्य में क्या हो सकता है, और आपको आज ही वो वार्निंग देने की कोशिश कर रहे हैं। तो वो बोल रहे हैं if not checked by people themselves through preventive checks it will be then controlled by positive checks. तो पॉजिटिव चेक्स क्या करेंगे, डिस्ट्रक्शन, मिजरी, सॉरो लेके आएंगे ह्यूमैनिटी के लिए, जो माल्थस नहीं चाहते, क्योंकि हमने देखा वो ह्यूमैनिटेरियन है। तो माल्थस आज वार्निंग दे रहे कि अगर आपको फ्यूचर में अगर डिस्ट्रक्शन से, मिजरी से, सॉरो से अगर बचना है तो आज अपनी population कंट्रोल करो थ्रू प्रिवेंटिव चेक्स। ओके दोस्तों, तो ये थी माल्थस की थियरी। अब माल्थस की थियरी देके रुक नहीं गए, उन्होंने क्या किया, उसके ऊपर रेमेडीज दी, और ऐसी उन्होंने दो रेमेडीज दी। He saw self control in lower class and social responsibility in middle class as necessary. तो उन्होंने बोला कि जो लोअर क्लास है वो सेल्फ कंट्रोल करें, ओके, क्योंकि जो लोअर क्लास है वो इतने ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है, उनके पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेस नहीं है, इसीलिए वो क्या करते हैं, वो बहुत ज़्यादा बच्चे पैदा करने की कोशिश करते हैं। देखो जो अनएजुकेटेड लोअर क्लास होता है उनका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है वो काफ़ी कम होता है। वो काफ़ी ऐसी एनवायरनमेंट में रहते हैं जहाँ पे बीमारियाँ वगैरह फैलती है, तो वहाँ पे जो चाइल्ड और इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो वो अपने आप को सिक्योर करने के लिए क्या करते हैं, ज़्यादा बच्चे पैदा करते हैं कि अगर उसमें से कुछ अगर बाई चांस डेथ भी हो जाती है कुछ बच्चों की, तब भी उनके पास कुछ अपने बच्चे रह जाए। तो सेल्फ कंट्रोल लोअर क्लास करे, और दूसरी तरफ जो मिडिल क्लास है, जिनके पास रिसोर्सेस है, जो एजुकेटेड है, वो इस चीज़ को जो फ्यूचर में आने वाली मिजरी है, उनके फ्यूचर जनरेशन को जो फेस करनी पड़ेगी, उसको अगर वो रोकना चाहते हैं तो वो आज इसे अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझें। उसी के साथ साथ जो और ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि जो लोअर क्लास है वो अपने आप पे सेल्फ कंट्रोल तो रख रहा है, लेकिन फिर उनका उसमें सोल्यूशन निकलेगा क्या, तो उसके लिए उनको क्या होना चाहिए। He asserted that the poor should be paid better. जो गरीब है उनका जो पेमेंट है वो ज़्यादा अच्छा होना चाहिए या उनको और ज़्यादा पे किया जाना चाहिए, जिससे क्या होगा, वो अपनी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को और बेहतर बना सके, जिससे वो अच्छे जगह पे रह पाएंगे, अपने हेल्थ पे ज़्यादा खर्च कर पाएंगे, जिससे वो बहुत ज़्यादा बच्चे पैदा करने की जो प्रोसेस है उससे वो बाहर निकलेंगे। और उनको उसी के साथ साथ एजुकेशन भी देना चाहिए। तो अगर एजुकेशन दिया जाएगा तो उससे वो काफ़ी अच्छा उनको जो पॉजिटिव उसका जो इम्पैक्ट होने वाला है वो भी होगा। ओके दोस्तों, तो ये उन्होंने दो रेमेडीज़ दी थी। अब हर एक थियरी की तरह इस थियरी को भी क्रिटिसाइज़ किया गया, काफ़ी क्रिटिसिज्म भी हुआ, बहुत ज़्यादा तो नहीं था लेकिन कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसमें रखे गए थे। तो हो सकता है कि आपको जो मेंस में क्वेश्चन पूछा जाए वो क्रिटिसिज्म से रिलेटेड पूछा जाए, तो आपको क्रिटिसिज्म उसका पता होना चाहिए। ओके, पहला क्रिटिसिज्म जो किया गया इस थ्योरी का कि over emphasis on preventive checks। तो माल्थस ने प्रिवेंटिव चेक्स को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे दिया कि वही आपका एक फ्यूचर में सोल्यूशन है, उसके अलावा और कोई सोल्यूशन नहीं हो सकता। माल्थस ने अपनी थियरी में जो दूसरा क्रिटिसिज्म है कि साइंटिफिक सॉल्यूशंस पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। population कंट्रोल के और ज़्यादा फ्यूचर में जो भी डेवलपमेंट हो रही है industrial revolution के साथ साथ, तो जो साइंटिफिक सॉल्यूशंस उस पर आ सकते हैं, माल्थस ने इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दिया। दूसरी अगली जो चीज़ है जो एक इंपॉर्टेंट क्रिटिसिज्म रहा है कि population डबलिंग पीरियड जो है वो country to country, region to region और विद इन कंट्री भी वो वेरी करता है। तो हर एक कंट्री अब 25 साल में अपने population को डबल कर लेगी, ऐसा रेयरली होता है या नहीं के बराबर होता है। हर एक कंट्री का population जो है वो ग्रोथ का जो फेज़ है या अपने आप को डबल करने का पीरियड है वो अलग अलग है। उसके अलावा जो क्रिटिक्स है उन्होंने ये कहा कि जिस तरीके से माल्थस कह रहे हैं कि अगर आपकी population बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो वहाँ पे आपको कुछ कैलेमिटीज़ वगैरह फेस करनी पड़ेगी, जैसे फ्लड है या ड्रॉट है या सुनामी या इस तरीके से जो भी कंट्रोल्स है वो। लेकिन जो क्रिटिक्स है वो कहते हैं कि ऐसा कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, क्योंकि ये जो कैलेमिटीज़ है ये ऐसे रीजन में भी आई है जहाँ पे population काफ़ी पहले से ही कम है। तो कम population होने के बावजूद भी ऐसी कैलेमिटीज़ वगैरह आई हैं, तो इसका कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं बना सकते। और जो माल्थस ने अपनी थ्योरी में बनाया था उसको इन्होंने इस तरीके से क्रिटिसाइज़ किया। ओके, तो ये चार इंपॉर्टेंट क्रिटिसिज्म है, और भी छोटे मोटे कुछ क्रिटिसिज्म्स थे लेकिन वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतने इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों। तो ये था पूरा malthus theory के बारे में। तो चलिए दोस्तों इसी टॉपिक से रिलेटेड एक क्वेश्चन देखने की कोशिश करते हैं ताकि हमें अंदाज़ा आ जाए कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओके, क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। China has ended its one child policy. In the lights of China, India and other developing countries, is Malthusian theory of population still valid today? China ने अपनी वन चाइल्ड पॉलिसी एंड कर दी है। अब ये क्वेश्चन इसलिए बनता है दोस्तों कि चाइना ने 1979 में वन चाइल्ड पॉलिसी अपनाई थी और जो पॉलिसी अपनाई थी वो माल्थस से या माल्थस की थियरी से इंस्पायर होकर अपनाई थी। ओके, जिसके अंदर हम दो हमारा एक, ओके, और जो भी कपल्स है उनको अगर एक से ज़्यादा बच्चे चाहिए तो उनको फिर गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ती थी, और अगर आप परमिशन नहीं लो तो जो गवर्नमेंट है चाइनीज़ गवर्नमेंट वो काफ़ी सारी एट्रोसिटीज़ करती थी, ह्यूमन राइट्स का वायलेशन वगैरह, फोर्स एबॉर्शन वगैरह ये देखने मिलता था। लेकिन उससे क्या हो गया दोस्तों कि वहाँ पे उनका जो सोशियो इकोनॉमिक उधर प्रॉब्लम्स शुरू हो गए। वो जो उनकी population है इस पॉलिसी की वजह से अब वो एजिंग population हो गई और उनके पास जो यंग फोर्स है, वर्क फोर्स बोला जाता है जिसे, वो भी धीरे धीरे कम होती जा रही है। इसी के साथ साथ जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हुए उसको लेके भी काफ़ी चिंता जताई जाती है। लेकिन अभी जो रिसेंटली उन्होंने 2016 बिगिनिंग में और 2015 एंड में, उस फेज़ में उन्होंने क्या किया, वन चाइल्ड पॉलिसी को उन्होंने अभी बंद कर दिया। ओके, तो इस एंगल से चाइना, अब सिर्फ चाइना नहीं है लेकिन डेवलपिंग कंट्रीज़ भी है और उसमें इंडिया को भी हम लोग ले रहे हैं। Is Malthusian theory of population still valid today? तो आपको क्या लगता है कि माल्थस थियरी क्या आज भी वैलिड है? देखो, जैसे हम लोगों ने देखा था वो पॉइंट्स आपको याद रखने, माल्थस है, ह्यूमैनिटेरियन है, फोर्स्ड जो भी चीज़ें होती है उसके वो अगेंस्ट है। तो ये सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको ये आंसर बनाना है। हमेशा याद रखो कि जब भी आप आंसर लिखो तो वो आंसर बैलेंस्ड होना चाहिए, उसके अंदर कुछ वन साइडेड नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि माल्थस की थियरी ही सब कुछ है या फिर जो चाइना ने किया था वही सही है, ऐसा कुछ नहीं, आपको बैलेंस रखना है। और जैसे भी मैंने बताया कि ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच वगैरह वगैरह, ये पॉइंट्स अगर आप उसमें डालते हो कि चाइना ने पॉलिसी तो अपनाई लेकिन जो मेथड बताए थे, चाइना ने जो अपना एंड हासिल करने के लिए जो मीन्स है, जो रास्ता है, वो माल्थस का नहीं अपनाया है। उस हिसाब से क्या माल्थस की थियरी आज डेवलपिंग कंट्रीज और इंडिया जैसी कंट्री में क्या आज वो वैलिड है? क्या आपको ऐसा लगता है कि जो population और जो रिसोर्सेस है उसके अंदर कॉन्फ्लिक्ट है और उसकी वजह से पॉवर्टी वगैरह जैसे प्रॉब्लम आज भी हमको फेस करने पड़ते हैं? तो क्या आप ये पॉइंट्स उसको अरेंज कर सकते हो? तो कोशिश करो इन सब पॉइंट्स को अच्छे से अरेंज करके अच्छे से एक 200 वर्ड्स में इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। ठीक है दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया आपके इस लेक्चर के लिए। और इस लेक्चर को आप देखो अच्छे से पूरी तरह, उसको लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ उसे शेयर करो ताकि उनको भी कुछ उससे फ़ायदा मिले। एग्जाम में अगर कुछ क्वेश्चंस आते भी है तो उनको भी उसका फ़ायदा हो और आप और आपके दोस्त साथ में एग्ज़ाम पास करें, साथ में ऑफिसर बने और साथ में ट्रेनिंग के लिए जाए। ओके, साथ में सब्सक्राइब करो। और उसके अलावा आपको लेक्चर कैसा लगा और इसके अलावा आपको और कौन से टॉपिक्स है जो आपको चाहिए जिसके ऊपर और लेक्चर्स कैसे वीडियोस बनाए जा सकते हैं, वो भी मुझे कमेंट में बताओ। ठीक है, तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए thank you, good bye.